Hi everyone, welcome to my channel. मैं ये थाली अनंत चतुर्थी के लिए बना रही हूँ। आपके यहाँ क्या बनता है आप ज़रूर बताइएगा। और चलिए इसको बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए मटर मैं फ्रेश ली हूँ और इसको छील कर रख ली हूँ, पानी में अच्छे से धो लें। एक लीटर फुल क्रीम मैं दूध ली हूँ। पतली वाली सेवई आती है उसका छोटा सा पैकेट ली हूँ, उसको भी मैं पूरा नहीं डालूँगी, इसको निकालूँगी और थोड़ा सा इसमें मैं रख दूँगी। बहुत ज़्यादा आप डालेंगे गाढ़ा सेवई एकदम बहुत जमा जमा बनता है तो वो खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो थोड़ा सा आप सेवई मैं रखी हूँ, उसको अच्छे से बाकी सेवइयाँ को तोड़ लें, अच्छे से चूर चूर कर लें, क्योंकि चूर चूर करने से ये रोस्ट करने में बहुत आसान हो जाता है। यहाँ पे अपने मनपसंद जो भी ड्राई फ्रूट्स लेना है तो आप इसे दरदरा आप कर लें, कोई छोटा कोई बड़ा कोई बारीक। इससे सेवई में बहुत अच्छा थिकनेस भी आता है और सारे ड्राई फ्रूट्स एकदम मिक्स हो जाते हैं और टेस्ट भी आता है। दो चम्मच मैं यहाँ पे देसी घी ली हूँ और ये रोस्टेड है, मगर एक बार देसी घी में ज़रूर रोस्ट कर लीजिएगा सेवई को, काफ़ी खुशबूदार बनेगा और काफ़ी टेस्टी लगेगा। हल्के धीमी धीमी आंच में आपको रोस्ट करना है, एक दो मिनट में ये रोस्ट हो जाते हैं। और यहाँ पर देखिए कलर, इस तरह का कलर हो, गैस बंद करें और एक बाउल में इसको निकाल लें। उसी कढ़ाई में एक चम्मच घी डालना है, जो भी ड्राई फ्रूट डालने हैं उसको अच्छे से आप यहाँ पे भून लें। भूनकर एक कटोरी में आप निकाल रहे हैं। पिस्ता को मैं भूनूंगी नहीं, उसको बाद में मैं डालूंगी। बस काजू और बादाम मैं डाल रही हूँ। और उसी कढ़ाई में आप दूध को कट कर लें, थोड़ा सा हल्का सा पानी आप डाल सकते हैं और नहीं तो ये खाली दूध में बहुत अच्छी सेवई बनती है। तो यहाँ पर देखिए कलर के लिए और खुशबू के लिए मैं केसर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपके पास है तो डालिए और नहीं तब भी ये सेवई बहुत अच्छी बनेगी। यहाँ पर देखिए एक लीटर दूध में एक कटोरी चीनी डालिए और उसको अच्छे से पकाएं। दूध और चीनी को खूब अच्छे से उबालें, फिर लास्ट में आप गैस को कम करके सेवई को डालें। सेवई डालने के बाद दो तीन मिनट आपको पकाना है और उसमें इलायची पाउडर डाल दें और डालकर अच्छे से देखिए खुशबू अब आना शुरू हो गया। ड्राई फ्रूट्स डाल दें जो हम रोस्ट करके रखे थे। और इस प्रोसेस से एक बार आप सेवई ज़रूर बनाएं क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाना बहुत ही आसान है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर कटा हुआ पिस्ता डाल रही हूँ और सेवई आपकी बनकर रेडी हो गई है। उसे एक बाउल में रख दें और उसको ठंडा होने दें। यहाँ पर देखिए मैं छोटे आलू मार्केट में मिलने लगा है, उसको मैं ले आई हूँ, उबाल ली हूँ। उबालने के बाद उसके छिलके को हटा लें और इसको फोर्क से हल्का हल्का छेद करें ताकि इसके अंदर ग्रेवी जाए और ये जूसी आलू खड़ा बनकर रेडी हो जाए। इस आलू का आलू दम बहुत ही अलग तरह का बनता है और बहुत टेस्टी लगता है। एक आलू मैं बड़ा वाला उबाली थी साथ में और उसको मैं मसल के डाल रही हूँ ताकि ग्रेवी हमारा बहुत ही अच्छा बने, एकदम गाढ़ा बने और बहुत ज़्यादा मसाला भी डालने की ज़रूरत ना पड़े।
थोड़ा सा नमक डालें और नमक डालकर पाँच छः मिनट आलू को खूब अच्छे से उबालें। उबालने के बाद ये देखिए एकदम ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद आप निकाल लीजिएगा। एक मसाला तैयारी कर लेते हैं। थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा इसमें एक चम्मच धनिया खड़ा डालेंगे और सौंफ डालेंगे और अदरक, हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। बूंदी जो रायता बनाते हैं, चार चम्मच आपको बूंदी डालना है और इसको डालकर अच्छे से मिक्सी में एकदम बारीक पीस ले। एक कढ़ाई में सरसों तेल डाल रही हूँ मैं और चार चम्मच आप कोई भी तेल डाल सकते हैं। थोड़ा सा जीरा, तेज़पत्ता, उसके बाद थोड़ा सा दालचीनी और एक बड़ी इलायची डालकर उसको चटका लें। फिर उसमें हींग डालें। हींग डालने के बाद अच्छे से ये देखिए चटक गया है। अब इसमें जो हम मसाला तैयार किए थे उसको आप तुरंत डालें। गैस को यहाँ पे एकदम कम करके रखें क्योंकि मसाला जलना नहीं चाहिए और तुरंत जार को धोते हुए हल्का सा पानी डाल दें। खूब अच्छे से धोकर उसमें चिपका रहता है, आप मसाला में पानी डालें। अब इसमें ज़्यादा मसाला आपको डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और आधा चम्मच धनिया पाउडर, ये डालकर मसाले को अच्छे भूनें। मेरा गला फ्रेंड्स थोड़ा ख़राब चल रहा है, इसलिए आवाज़ थोड़ा रुक रुक के आ रहा है, तो इसके लिए आप लोग माफ़ करिएगा। और एक चम्मच मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ और सबको अच्छे से आप भूनना शुरू करें। दो कटा हुआ टमाटर डालें और ये मैं मटर को हल्का सा सीटी लगा के उबाल ली हूँ, छान कर मैं डाल रही हूँ ताकि आजकल के मटर ना पकने में थोड़ा टाइम लगा रहे हैं। फिर उसके बाद मसाले को खूब मटर के साथ, टमाटर के साथ उसको भूनें। स्वाद अनुसार उसमें नमक डाल दीजिएगा और मसाले को खूब अच्छे से भूनना है। जितना अच्छे से भुनेंगे आलू दम आपका बहुत ही अच्छा बनेगा। और ये एकदम सिंपल प्रोसेस है, सिंपल थाली है, मगर बहुत ही यम्मी है। एक बार आप लोग इस तरह से बनाकर देखें। और पानी अपने हिसाब से डालिएगा, जितना आपको गाढ़ा चाहिए, पतला चाहिए। एक डेढ़ गिलास मैं पानी डाली हूँ क्योंकि आलू को यहाँ पे पकाना है आपको दस मिनट तक। उसके बाद उसमें काला नमक डाल दीजिए। काला नमक डालने के बाद इसमें गरम मसाला ज़रूर डालिए। लास्ट में गरम मसाला डालकर थोड़ी देर पकाएँ और गैस को बंद कर दें। ये आलू एकदम अच्छे से दम पक कर रेडी हो गया है। अब देखिए यहाँ पर मैं एक बाउल में इसको डाल रही हूँ। इसी तरह से ग्रेवी रखेंगे। थोड़ी देर ठंडा होने के बाद ये अच्छे से जम जाता है। धनिया के पत्ती से गार्निश कर दे और ये सब्जी आपका एकदम भंडारे से भी अच्छा सब्जी बनकर तैयार हो गया है। कितना आसान है और बनाना कितना मतलब कि तुरंत बनकर ये थाली रेडी हो जाता है।
अब यहाँ पर देखिए छोटे-छोटे पूरी मैं बना रही हूँ। आप अपने साइज़ में गेहूं के आटे का पूरी बनाएंगे, कोई मोयम नहीं डाली हूँ, सिंपल आटे से मैं ये पूरी बना रही हूँ, कुछ भी नहीं डाली हूँ, प्लेन पूरी है। और प्लेन पूरी इसलिए मैं बनाई हूँ ताकि सेवई के साथ और आलू दम के साथ ये बहुत ही परफेक्ट जाता है। तो एकदम पूरी में मैं कुछ भी नहीं डाली हूँ, एकदम सिंपल बनाएं और एक बार इस थाली को बनाकर देखें। कहीं कहीं पे अनंत चतुर्थी में सिर्फ पूरी और सेवई बनता है और कहीं कहीं पे सब्जी भी बनता है, इसीलिए मैं ये थाली बनाई हूँ। इस तरीके से एक बार सेवई बनाइए, देखिए ये ठंडा भी हो गया है और कितना अच्छा कलर आया है और हल्का हल्का मिल्क रहे वही सेवई खाने में बहुत अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा जमा हुआ भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए, इसी तरह का थिकनेस रखेंगे। और सेवई की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और दूध में अच्छे से पकाने से बहुत अच्छा सेवई बनता है। आलू भी देखिए ग्रेवी इसी तरह का मुझे रखना था, बहुत ज़्यादा पतला नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं। और ये सब्जी इस तरह से बनाएंगे, रोटी पूरी पराठा जैसे भी बनाएंगे बहुत ही अच्छा लगता है। कोई भी भगवान का भोग के थाली में ये आप थाली बना सकते हैं और आधा घंटा में ये थाली बनकर रेडी हो जाता है। बस तुलसी का पत्ता रखें और भोग लगाएं भगवान को और उसके बाद ये थाली को आप प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। आप लोगों को हमारे तरफ से अनंत चतुर्थी का बहुत बहुत शुभकामनाएं और भगवान आप लोगों को हमेशा हेल्दी रखे, खुश रखे और आपकी सभी मनोकामनाएं को पूर्ण करे। और यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ आलू दम बहुत मस्त है। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।